जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय माँ chanderbadni। chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का स्वागत है, सभी का अभिनंदन। और आजकल माँ chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आपको नवग्रह के जो सटीक और सूक्ष्म उपाय हैं उनकी जानकारियाँ दी जा रही हैं। तो नवग्रहों की शांति के लिए जो सूक्ष्म उपाय आप लोग कर सकते हैं और सटीक उपाय जो हैं उनके बारे में अवगत कराया जा रहा है। तो आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और वीडियो को अंतिम तक अवश्य देखें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। और जो चैनल में नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट के माध्यम से बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा और जो भी त्रुटियां हैं उन त्रुटियों से आप अवगत कराएं। तो आज हम आपको सूक्ष्म और सटीक उपाय जो हैं बुध ग्रह के बताएंगे। बुध ग्रह के जो सूक्ष्म और सटीक उपाय हैं उससे अवगत कराएंगे। तो कुंडली में अगर बुध जो है अशुभ स्थिति में है तो वाणी दोष होता है। वह जो जातक है, जिस जातक की कुंडली में बुध अशुभ स्थिति में बैठे हुए हैं, अशुभ भाव में बैठे हुए हैं, नीचस्थ बैठे हुए हैं, तो उस जातक को वाणी दोष होगा। वह वाणी से कुछ ना कुछ अपशब्द बोलेगा, वाणी कुछ ना कुछ वाणी के दोष उसमें होंगे और उसकी प्रभाव जो शक्ति है वह भी कम होगी। तो बुध की शुभता के लिए क्या करना है, बुध की शुभता के लिए जो उपाय करने हैं वह उपाय आपको बताते हैं। यह उपाय आपने करने हैं और बुध जो है शुभ फल की प्राप्ति, जो बुध ग्रह हैं वह शुभ फल प्रदान करेंगे। तो बुध की शुभता के लिए आपको उपाय करना है। आपको सर्वप्रथम तो अंडा मांस का सेवन नहीं करना है, इसे आपने छोड़ देना है। अंडा मांस का सेवन न करें। और जिस जातक की कुंडली में बुध अशुभ हैं वह केसर का तिलक लगाएं। रोज जो है प्रतिदिन जो है केसर का तिलक लगाएं और एक जगह पे अधिक समय तक न रहें, एक जगह पे अधिक समय न दें। और चांदी की जंजीर धारण करें, चांदी की जंजीर पहने, चांदी के आभूषण पहने। ऐसा कार्य न करें जिससे अपयश की प्राप्ति हो, ऐसा कोई कार्य न करें जिससे अपयश मिले, या ऐसा कोई कार्य न करें जिससे भय की प्राप्ति हो, ऐसा भी कोई कार्य नहीं करना चाहिए। और उस जातक को क्या करना चाहिए, पक्षियों की सेवा करे, पक्षियों की उसे सेवा करनी चाहिए, पक्षियों के लिए चारा दाना देना चाहिए, अर्थात पक्षियों को भोजन देना चाहिए, किंतु पक्षियों को पाले नहीं। ऐसा नहीं कि उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया, पाल रहा है तो पक्षियों को पालना नहीं है, सिर्फ और सिर्फ उन्हें दाना दें, भोजन दें। और सट्टे से और जुए से सट्टे से और जुए से वह व्यक्ति जो है दूर रहे। छत पर वर्षा का पानी, छत पे जो है वर्षा का पानी और दूध एक पात्र में मिला करके छत पे रखें। घर की कन्याओं को, घर की जो कन्याएं हैं उन कन्याओं को, घर में जो भी कन्याएं हैं उन कन्याओं को चांदी के चांदी के आभूषण दान करें। चांदी का आभूषण चांद नाक के लिए, कानों के लिए या छल्ला बना करके उन कन्याओं को वह आभूषण भेंट करें। साधु फकीरों से कोई वस्तु नहीं लेनी चाहिए। जो साधु फकीर आते हैं उनसे कोई भी वस्तु ना लिए ले वह व्यक्ति जिस जातक की कुंडली में बुध अशुभ बैठे हुए हैं और अपनी वाणी पे संयम रखे तो बुध ग्रह जो है शुभ फल प्रदान करेंगे। तो यह बुध के जो है सूक्ष्म और सटीक उपाय हैं जो आप लोग कर सकते हैं और बुध ग्रह को शुभ बना सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा, यह जो हमने आपको उपाय बताए, यह वीडियो आपको कैसा लगा यह ज़रूर आप अवगत कराएं। और जो भी हमने यह उपाय बताए, यह ज्योतिष की जो प्रमुख पुस्तक है, लाल किताब है, उसके उपाय हैं। तो इन उपायों को करने से बुध शुभ फल प्रदान करेंगे। तो जय श्री राधे, हर हर महादेव, जय माँ chanderbadni, जय माँ chanderbadni।